So hello and welcome you all, I am Rohit from Mahajan Trader. So guys, आज हम बात करेंगे दो ऐसे बेहतरीन स्टॉक्स के बारे में जो बिल्कुल आपको तगड़ा पैसा कमाकर दे सकते हैं और दोनों ही स्टॉक एक क्रूशियल लेवल पे खड़े हैं, एक बड़ा सपोर्ट लेने की तैयारी में है और यहाँ से एक बड़ा रिवर्सल आ सकता है। दोनों के ही रिजल्ट्स दमदार आए हैं, RVNL के भी और IRFC के भी, दोनों ही रेलवे सेक्टर के दमदार स्टॉक है गाइस। और गाइस यहाँ पर दोनों स्टॉक्स के बारे में काफ़ी कुछ बातें होने वाली है इस वीडियो में, तो वीडियो को एंड तक देखना, इनके लेवल्स के बारे में हम जानेंगे और काफ़ी कुछ बातें हैं इन दोनों स्टॉक्स को लेकर जो हम डिस्कस करने वाले हैं इस वीडियो में। तो गाइस वीडियो को स्टार्ट करूँ उससे पहले अगर अभी तक आपने मेरे चैनल the Mahajan trader को सब्सक्राइब नहीं किया है तो गाइस प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर देना फॉर शेयर्स के अपडेट्स के लिए, शेयर्स के लेटेस्ट न्यूज़ के लिए। तो गाइस वीडियो करते हैं स्टार्ट। तो गाइस फर्स्ट ऑफ ऑल हम बात करेंगे IRFC के बारे में। सो गाइस IRFC, इसका पूरा नाम Indian railway finance corporation LTD है। बाईस रुपये पैंतालीस पैसे पे स्टॉक ने आज दी है क्लोजिंग। पैंतीस पैसे तक स्टॉक में आज मोमेंटम हमें देखने को मिला है अपसाइड की ओर। 1.58% के हिसाब से स्टॉक एक अच्छे तगड़े तरीके से बढ़ता हुआ हमें नज़र आ रहा है। तो गाइस स्टॉक में क्या ऐसी ही तगड़ी रैली हमें आने वाले टाइम में भी देखने को मिलेगी, तो वो हमें देखने को मिलेगा इसके चार्ट पे। तो गाइस चलते हैं सीधा IRFC के चार्ट पर। तो गाइस कहीं ना कहीं IRFC मैंने पहले भी आपको कई बार बोला है कि जब भी इसे एक ब्रेकआउट मिला है उसके बाद सपोर्ट लेके ही ये जंप लगाता है। तो एक कैसे, ये पहले भी यहाँ पर हो चुका है। अगर मैं यहाँ पर आपको कुछ लेवल्स बताऊँ तो यहाँ पर भी ये सपोर्ट लिया है इसने, फिर ऊपर की ओर गया है, फिर सपोर्ट लेगा, फिर ऊपर जाएगा। तो यहाँ पर एक रेजिस्टेंस और सपोर्ट का गेम चल रहा है काफ़ी टाइम से। आप देख सकते हो यहाँ पर स्टॉक ने सपोर्ट, यहाँ पर रेजिस्टेंस मिला, यहाँ पर रेजिस्टेंस मिला, यहाँ पर रेजिस्टेंस मिला, यहाँ पर सपोर्ट लिया है, यहाँ पर सपोर्ट लिया है, यहाँ पर भी सपोर्ट लेगा। तो गाइस कुछ इस तरीके के मोमेंटम यहाँ पर चलते हुए हमें नज़र आ रहे हैं और I hope कि यहाँ पर इसके बाद की जो कैंडल ग्रीन अगर बन जाती है तो यहाँ पर कंफर्मेशन तो पक्का है कि यहाँ से सीधा अपसाइड की ओर मोमेंटम बता सकता है। तो गाइस थोड़ा वेट करो, बिल्कुल यहाँ पर आपको रिटर्न बनेंगे ही बनेंगे। और अगर इसने इस लेवल को ब्रेक डाउन नहीं किया तो बिल्कुल आप बाई की ओर जा सकते हो। और यहाँ पर अगर इस पैटर्न को डे वन टाइम फ्रेम पर भी अगर देखा जाए तो यहाँ पर अगर देखा देखा जाएगा इस ब्रेकआउट के बाद रिटेस्ट किया, फिर ऊपर गया, फिर रिटेस्ट कर सकता है, फिर ऊपर यहाँ पर जा सकता है। बट अगर इसी लेवल को अगर ये ब्रेकडाउन कर देता है तो बड़ा फॉल यहाँ पर आ सकता है। तो IRFC भी एक बड़े सपोर्ट लेवल पे, एक क्रूशियल लेवल पे टिका हुआ है। पाँच दिन के टाइम फ्रेम पर देखोगे तो गिरावट ही नज़र आएगी, साठ पैसे तक की गिरावट स्टॉक में नज़र आ रही है 0.60% के हिसाब से। सो गाइस यहाँ पर एक महीने में भी एक रुपये साठ पैसे तक स्टॉक गिरा है six point sixty five percent के हिसाब से, और वही छः महीने में एक रुपये तीस पैसे तक स्टॉक गिर गया है। मार्केट कैप IRFC का तो आपको पता ही होगा, बिल्कुल एक मिड कैप स्टॉक है, उनतीस पॉइंट चालीस हज़ार करोड़ का इसका है मार्केट कैप, और पी रेशियो 4.50 का है और डिविडेंड स्टॉक देता है 5.77 परसेंट का। आज क्या हुआ था स्टॉक में, बाईस रुपये पैंतीस पैसे पे ओपन हुआ था, हाई लगाया था बाईस रुपये पचपन पैसे का और लो लगाया है बाईस रुपये दस पैसे का। वही गैस अगर बात करें इसके फिफ्टी टू वीक्स के हाई और फिफ्टी टू वीक्स के लो की, छब्बीस रुपये सत्तर पैसे का हाई है, वही आपका टारगेट रहने वाला है, और बीस रुपये अस्सी पैसे का लो भी आपको देखने को यहाँ पर मिल रहा है गाइस। वही अगर बात करें प्राइस परफॉर्मेंस तो बिल्कुल प्राइस परफॉर्मेंस डाउन ही नज़र आ रहे हैं काफ़ी टाइम से। वन वीक का भी अगर आप देखोगे टू पॉइंट सेवनटीन परसेंट तक ये डाउन ही यहाँ पर नज़र आ रहा है। वही गाइस अगर बात करें वन मंथ की तो यहाँ पर minus five point zero six percent तक डाउन नज़र आ रहा है। थ्री मंथ्स की बात करें seven point forty one percent down है और ईयर ऑन हाफ का one point fifty three percent down है, और वन ईयर का देखा जाए तो minus twelve point sixty two percent down दिखाई दे देगा। वही अगर बात कर ले इसके ट्रेड वैल्यू और कॉम्बिनेंट डिलीवरी की, तो ट्रेड वैल्यू आज का वॉल्यूम देखने को आपको मिलेगा तो कल के वॉल्यूम से कम है, इक्या इक्यासी लाख के आसपास का ट्रेड वैल्यू है। और कल क्या हुआ था, दो करोड़ का ट्रेड वैल्यू और वन करोड़ का कॉम्बिनेंट डिलीवरी था। और वन वन वीक के एवरेज में अगर देखा जाए तो यहाँ पर 97 लाख का ट्रेड वैल्यू है और 52 लाख का है कॉम्बिनेंट डिलीवरी। और वन मंथ के एवरेज में 97 लाख का है ट्रेड वैल्यू और 46 लाख का कॉम्बिनेंट डिलीवरी देखने को आपको मिल जाएगा गाइस। वही अगर बात करें कम्युनिटी सेंटिमेंट्स के आंकड़े क्या कहते हैं, तो कम्युनिटी सेंटिमेंट्स के आंकड़ों में 88% जो लोग हैं वो क्या कह रहे हैं गाइस, बाय करने के लिए कहा जा रहा है और 12% लोगों की ओर से यहाँ पर सेल करने के लिए कहा जा रहा है। तो बाय के लिए भी कहा जा रहा है, एक अच्छे पॉजिटिव सिनेरियो यहाँ पर दिख रहे हैं, रेवेन्यूज अच्छे बढ़े हैं ईयर ऑन ईयर, यहाँ पर बढ़ा है नेट प्रॉफिट भी तगड़े तरीके से। शेयर होल्डिंग पैटर्न में गवर्नमेंट की होल्डिंग ही टॉप पर है, 86.36% होल्डिंग प्रमोटर्स की यानी है गवर्नमेंट की। यहाँ पर एफआई की होल्डिंग 1.09% की, डीआई की होल्डिंग है यहाँ पर 9.34% की है और सॉरी गाइस यहाँ पर 1.09% की ही डीआई की होल्डिंग भी आती है और पब्लिक होल्डिंग है 9.34%। तो यहाँ पर ओवरऑल जो यहाँ पर शेयर होल्डिंग पैटर्न भी हमने देख लिया। अब बात करेंगे RVNL की। सो गाइस RVNL, RVNL का पूरा नाम रेल विकास निगम एलटीडी है और कई बड़े-बड़े प्रोजेक्ट्स इसे भी मिल चुके हैं। और गाइस वही अगर देखा जाए इसके भी क्वार्टर थ्री के रिजल्ट्स दमदार आए थे और बिल्कुल 35% का अप था इसके नेट प्रॉफिट में और thirty three point एटी रुपीज़ पे स्टॉक ने आज क्लोजिंग दी है और देखा जाए ज़ीरो पॉइंट थर्टी पैसे तक स्टॉक आज बढ़ता हुआ नजर आ रहा है ज़ीरो पॉइंट नाइन्टी परसेंट के हिसाब से। और गाइस इसके चार्ट्स को अगर देखा जाए तो वन वीक के टाइम फ्रेम पर तो कहीं ना कहीं हमें कुछ यहाँ पर डबल टॉप जैसा पैटर्न भी बनता हुआ नजर आ रहा है। इसे हम बियरिश पैटर्न भी कहते हैं, बट यहाँ पर कहीं ना कहीं एक बुलिश कैंडल बनी थी, आप यहाँ पर देख सकते हो। उसके बाद एक प्रॉफिट बुकिंग आई थी, फिर हल्के से धीरे धीरे यहाँ पर शेयर्स को बाय भी किया जा रहा है। तो हम यहाँ पर अगर माने, अगर इस लेवल को अगर ब्रेकडाउन दे देता है तो हम मान सकते हैं कि हाँ एक डबल टॉप पैटर्न था। बट यहाँ से अगर सपोर्ट लेके ये ऊपर की ओर चले जाता है तो यहाँ पर फिर ये जो लेवल है फेल हो सकता है। तो गाइस यहाँ पर हम एक ट्रेड लाइन अगर बना दे तो यहाँ पर आप देख सकते हो हम यहाँ पर वेट कर सकते हैं एक ब्रेकआउट का, और ब्रेकआउट के बाद एक जंप लगा सकता है और टारगेट भी हम ऊपर का रख सकते हैं बयालीस रुपये के, बयालीस से चौवालीस रुपये के आसपास का टारगेट आपको रखना ही चाहिए। क्योंकि यहाँ पर अगर देखो तो यहाँ पर भी एक ट्रेड लाइन अगर मैं बनाऊँ तो कंप्लीट वही पैटर्न बनता है, और यहाँ पर भी एक ट्रेड लाइन बनाऊँ तो यहाँ पर वही पैटर्न यहाँ पर बनता हुआ नजर आ जाएगा। बस आपको वेट करना है इस प्रॉपर लेवल को ब्रेकआउट देने का। और गाइस यहाँ पर हम इसलिए पॉजिटिव है क्योंकि ऑलरेडी यहाँ पर सपोर्ट ले चुका था स्टॉक, यहाँ पर सपोर्ट ले चुका था और यहाँ पर भी सपोर्ट ले चुका है। तो यहाँ से जंप लगाया था, यहाँ से जंप लगाया था, तो हम भी वेट कर रहे हैं यहाँ पर भी एक बड़ा मोमेंटम आए ऊपर की ओर। तो गाइस बिल्कुल आपको रेडी रहना है रेल विकास निगम के ऊपर भी। और गाइस वही अगर बात करें मार्केट कैप की तो seven point zero three thousand crore का मार्केट कैप है, जो इसे एक मिड कैप स्टॉक बनाता है। पी रेशियो है सिक्स पॉइंट थर्टी का और डिविडेंड स्टॉक देता है फोर पॉइंट सिक्सटी सेवन परसेंट का। वही अगर बात करें फिफ्टी वीक्स यहाँ पर, सॉरी गाइस आज की बात करें क्या हुआ है, thirty three point और फोर्टी फाइव रुपीज़ पे हुआ था, open thirty four point twenty rupees पे हुआ लगा था हाई, और लो है इसका थर्टी थ्री रुपीज़ के आसपास का। वही अगर बात करें फिफ्टी टू वीक्स के हाई का तो चवालीस रुपये अस्सी पैसे का यहाँ पर है हाई और छब्बीस रुपये पैंतीस पैसे का है लो। तो हाई और लो दोनों की ही हमने बात कर ली है और प्राइस परफॉर्मेंस बढ़ा है फिर गिरा है। तो यहाँ पर अपसाइड डाउन्स तो देखने को मिल ही रहे प्राइस परफॉर्मेंस में minus two point zero three percent down है। वन मंथ का अभी देखें तो minus seven point fifteen percent down है और थ्री मंथ्स का nine point nine forty percent यहाँ पर डाउन है और ईयर एंड हाफ का minus two point eighty eight percent है। और गाइज वही अगर बात करें वन ईयर की एट पॉइंट सेवेंटी परसेंट यहाँ पर प्लस में भी दिखाई दे देगा। यहाँ पर अगर बात करें ट्रेड वैल्यूज और कॉम्बिनेट डिलीवरीज की तो थर्टी थ्री लाख का है ट्रेड वैल्यू और एस्टरडे की बात करें फिफ्टी थ्री लाख का ट्रेड वैल्यू है, फोर ट्वेंटी फोर लाख का कॉम्बिनेट डिलीवरी और वन वीक के एवरेज में फिफ्टी फोर लाख का है ट्रेड वैल्यू, ट्वेंटी थ्री लाख का कॉम्बिनेट डिलीवरी देखने को मिल जाएगा। और वन मंथ के एवरेज में सेवेंटी थ्री लाख का है ट्रेड वैल्यू और ट्वेंटी एट लाख का कॉम्बिनेट डिलीवरी देखने को मिल जाएगा। वही गाइस अगर बात करें कम्युनिटी सेंटिमेंट्स के आंकड़ों की तो कम्युनिटी सेंटिमेंट्स के आंकड़े भी पॉजिटिव है। सिक्सटी सेवन परसेंट जो लोग हैं वो क्या कह रहे हैं गाइस यहाँ पर बाय करने के लिए, सिक्सटी सेवन परसेंट लोगों की ओर से बाय कॉल के लिए यहाँ पर दिया जा रहा है बाय कॉल। बिल्कुल यहाँ पर इलेवन परसेंट लोगों की ओर से सेल के लिए कहा जा रहा है और 22% लोगों की ओर से क्या कहा जा रहा है, होल्ड के लिए। तो गाइस होल्डिंग के लिए कहा जा रहा है, बाइंग के लिए भी कहा जा रहा है और सेलिंग के लिए भी कहा जा रहा है। बट यहाँ पर काफ़ी ज़्यादा पॉजिटिव आंकड़े हमें देखने को मिल रहे हैं। रेवेन्यूज तगड़े बढ़े हैं, ईयर ऑन ईयर के बेसिस पर 15,403 करोड़ के आसपास का रेवेन्यू बढ़ा है 2021 में और नेट प्रॉफिट भी तगड़ा बढ़ा है 2021 में 940 करोड़ का। मतलब ईयर ऑन ईयर बेसिस पर रेवेन्यू और नेट प्रॉफिट दोनों ही दमदार है। शेयर होल्डिंग पैटर्न में देखा जाए, प्रमोटर्स की होल्डिंग 72 पॉइंट, सॉरी गाइस, 78.2% की है। एफ आई की होल्डिंग यहाँ पर 0.86% की है, डी आई की होल्डिंग है 8.62% और पब्लिक होल्डिंग है 12.32% की। और गाइस यहाँ पर RVNL और IRFC दोनों ही बड़े सपोर्ट लेवल पे है और दोनों के बड़े सपोर्ट लेवल्स के बारे में डिस्कस कर लिया है। रेलवे के दमदार स्टॉक है गाइस, इन्वेस्ट करना हो कर सकते हो। वीडियो अच्छा लगा हो वीडियो को लाइक करो, चैनल को सब्सक्राइब करो। Thank you.